तो यहां पर लेकर आ गया हूँ आपके लिए बहुत ही important वीडियो और बहुत ही महत्तपूर्ण वीडियो दिया मेरे पैरे बच्चों यहां पर ध्यान दीजेगा मैं एक subject नहीं मैं 5 subject की बार करूंगा यहां पर हिंदी, इंगली, फिजिस, कमेश्टी और बाइलोजी जो बेल आइकन को जरूर दबा लेना है ठीक है ना यहां पर आपके लिए one side video होने वाली है और hundred percent guarantee है कि यहां से जो मैं topic बताऊंगा ना यहां से आपके प्रशने जरूर बनने वाले हैं ठीक है ना घ्यान दीजेगा 500 number पक्का आपको हो जाएगा पूरे साल की तैयारी आपको आज हम एक दो घंड जितना भी समय लेगा मैं आपको यहां पर करवाने वाला हूं ठीक है ना और यह video आपको छोड़ कर कहीं जाना नहीं है क्योंकि इस video में मैंने आपको बताया है कि यहां पर कौन कौन से प्रशन आने वाले हैं और कौन से topic कि कितने प्रशन आएंगे औ दो सारी हमें आपर चर्चाय करने वाले हैं ठीक है ना तो सभी लोग क्या करेंगे वीडियो को जरूर से एर कर देंगे देखिए ध्यान दीजेगा यहां पर आपको important question मिलेंगे और 2024 में सब आपको फोड कराना है सारी questions को कर कराना है कोई ऐसा question आपको छोड़ना नहीं है और आपको ऐसी वीडियो आपको कहीं मिलने वाली नहीं है पूरे किताब का निचोड दे दूँगा मैं यह किताब का नहीं यहां पर मैं आपको हिंदी, इंगलीज, फिजीक्स, कमेश्ट्री और बाइलोजी सभी subject का यहां पर मैं आपको निचोड देने बाला हूँ ठीक ह वीडियो सिर्फ आपके लिए है यहां पर अच्छी तरीके से आपको समझना होगा और अच्छी तरीके से रुकना भी होगा ठीक है ना तैयारी 2024 की यहां पर मैं आपको कर दूँगा यहां पर आज को सब को आपको यहां पर सारे प्रश्नों को बता कर ही जाने वाला हूँ कर देंगे क्या क्या पढ़ना है वह सारी चीजह आपको बताओंगा weapons कम यहां पर हैंगा यहां कुछ भी नहीं आने बाला है ठीक है न? तो तो महतपुर्गद्यांस की बात करेंगे महतपुर्गद्यांस में ध्यान दीजिएगा पहला देख़िए आपको अगर हम यहाँ पर देखें प्रश्णों की बात पहले कर लेते हैं ध्यान दीजिएगा तो प्रश्णों की प्रश्ण नमबर एक और दो में ध्यान दीजेगा यहाँ पर हिंदी साहित के बहुत भी कलपी प्रश्ण आएंगे करने का मतलब यहाँ पर अगर आपको मैं बता दूँ तो यहाँ पर ध्यान दीजेगार हिंदी साहित की बहुविकलपी प्रस्ण की बात करें तो यहाँ से आपको कुल मिलाकर दस नंबर मिलने वाला है और दस नंबर कहां से मिलेंगे मेरे पेरबचा लोग वो दस नंबर आपको मिलने वाले हैं पाँच प्रस्ण आपो हिंदी गद्ध साहित के विकास से और पाँच प्रस्ण आपको हिंदी पद्ध साहित के बोखविकलपी प्रस्ण मिलने हैं ठिकला तो यह आपके लिए बहरी भेरी most important है चलिए अगरा देखिए प्रस्ण No.3 की बात करेंगे हिंदी गध्यांस पर आधारित प्रशनों की बात करेंगे हिंदी गध्यांस पर आधारित प्रशनों की बात करेंगे और हाँ ध्यान दीजिएगा जो प्रशन मैं आज आपको बता रहा हूँ जो चीज बता रहा हूँ उसको आप लोग एक नोड से बना करके लिखते चलिएगा, यह आपके लिए time बहुत ही important है, ठीक है न, जो भी time यहाँ पर आज आप देंगे न, वो आपके लिए quantity time होगा और एक beneficial time होगा, ठीक है न, इसलिए मैं आप से करा हूँ कि यहाँ पर आपको last तक जरूर रुके रह ठीक है न, तो ध्यान दीजेगा, महतबुल गद्यांस की बात करेंगे, महतबुल गद्यांस में देखे राष्ट का स्वरूब, ठीक है न, राष्ट का स्वरूब, पहला आपका चेप्टर, राष्ट का स्वरूब, वासुदीव सरन आग्रवाल दोरा लिखा गया है, तो इनके चैप्टर्स में जितने भी गद्यांस हैं उनको तैयार कर लिए यहां से आपके प्रस्थ जरूर बने वाले हैं ठीक है ना उसके बाद अगला चैप्टर हमारा है असोक के फूल जो कि किस ने लिखा है हजारी प्रसाद रिवेदी जी ने लिखा है जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद इमत पूर्ण है इससे कि ऐसे भी आपको जो गद्यांस बनने वाले हैं ना वो गद्यांस आपके एक्जाम में आएंगे मैं आपसे दावा करता हूं 100% गरंटी है कि यहां आपको तीन चैप्टर तयार करने हैं और तीन चैप्टर से आ आपका पूरा का पूरा गद्यांस सौल्व हो जाएगा इससे बाहर आपका कुछ नहीं आने वाला है यहां पर ध्यान दीजेगा भासा और आधुनिक्ता की बात करेंगे प्रोफेसर जी सुन्दर रेडी जी ने लिखा है जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट है ठीकर ना उसके बाद में बात करूँगा अगला प्रस्नमारे पराता है देखिए हिंदी गद्यांस पर आधारित प्रस्ण और हिंदी पद्यांस पर आधारित प्रस्न भी आते हैं इसलिए इसमें आपको 10 नमबर मिलेगा और यहां से भी आपके प्रस प्रिवाद जुद के द्वारा द्वारा प्立ूति गया है किसक mote लेखे हैं'? किसे द्वारा मैय। सरन गुप्तक द्वारा लिखा गया है कि सुष्डधा मनू की बात करेंगे सुष्डधा मनू आपके किसके द्वारा लिखा गया है जो कि किस ने दहन देज़ेगा यह तीन चैप्टर आपको तयार कर लेने हैं यहां से आपको 100% नमबर मिलेंगे और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं ठीक है न तो यहां पर आपको और सिर्फ यह तीन chapters को पढ़ना है जिससे कि आपको यहां पर महत्पुर्पध्यांस का जो section है वो ना complete हो जाएगा ठीक है ना तो यह आपके लिए बेहद important है और बेहद ही महत्वपूर्ण है ठीक है ना तो चलिए ध्यान दीजेगा इन तीनों chapter को अच्छी तरीके से पहल दीजेगा आपके पास आता है कभी का साहितिक परिचे क्या आता है देखिए लेखक का साहितिक परिचे आएगा अब कौन कौन से हमारे लेखक है जो आपके लिए important है उनकी मैं पहले चर्चा यहां पर कर लेता हूँ ठीक है ना तो लेखक का साहितिक परिचे में ध्यान दीजेगा महत्वपूर्ण लेखक परिचे तो पहला आपके कौन है वासुदियव सरण आगरवाल कौन है वासुदियव सरण आगरवाल ह हैं दूसरा कौन है हजारी प्रसाद द्रिवेदी जी हैं कौन है हजारी प्रसाद द्रिवेदी जी हैं जो कि आपके लिए important और बेहद हिमत पूर्ण है ठीक है ना तो यह आपके लिए हो जाएगा जो कि आपके लिए important और बेहद हिमत पूर्ण है ठीक है ना तो इन दोनों को आपको याद कर लेना है और 100% है कि एक्जाम में इन दोनों को पूछा जरूर जाएगा तो यह आपके लिए बेहत important और बेहती मतपूर है ठीक है ना तो चलिए ध्यान दीजे अगला देखिए महतपूर कभी परिचया की बात करेंगे महतपूर कभी परचया में आपके ध्यान दीजेगा कभी का साहितिक परचय आपसे पूछता है तो आपको बताना है कि कभी का साहितिक परचया क्या होगा ठीक है ना तो यह आपसे पूछता है और बहुत ही इंपॉटेंट आपके लिए प्रशन है, 100% पूछा ही पूछा जाता है, यह जो प्रशन में आपको बता रहा हूँ न, यह 100% सेक्योर है कि यह प्रशन आपसे पूछे ही पूछे जाते हैं, इसकी कोई वो नहीं है, ठीक है न, तो इन इनको आप लोग यात कलीज़ जेगा, इन ही से आपसे पूछेगा जो कि आपके लिए बहुत इंपॉटेंट और बहुत ही मतपूण है, ठीक है न, आगे हम बात करेंगे, आप ध्यान दीजेगा, महतपून लेखक परचे की बात करेंगे, महतपून लेखक परचे में अग अगरवाल आएंगे, और हजारी प्रशाद गिवेदी जी आएंगे, जो कि आपके लिए बहुत इंपूटन और बहुत जादा पूछा जाता है, ठीक है न, तो मैं ऐसे लेखक का नाम बताउंगा, आपको अग्जाम में जो आपके प्रशन पतर में पोछा जायेंगे, उन को यहाँ पर आपको लिखना है, उसके बाद ध्यांदीज़ेगा, महतपुर कहाणी में जैसे, बहादूर और पंचलाइट, भी देखे, कहाणी का सारांस, अत्वा उद्देश से लिखिए, तो आपको लिखना है, बहादूर कहाणी और पंचलाइट, किसी में से एक आपको हो जैए तो यह आपको अच्छी तरीक है समंज में आया चलिए ध्यान दीजिएगा सभी लोग और बच्चे hemारे साथ जूड़े है अभी तो यह हिंदी चल ठाल है हे अभी आपक़ क्या चलेगा एंग्लिस चलेगा कमेश्टी चलेगा फिजिक छलेगा और बाई- इन प्रस्णों को लिख कर ही अच्छी तरीके से चलना है और याद कर लेना है इनको ठीक ना इनको याद कर लेना है आपको ठीक ना याद करते हुए पूरा प्रस्णों को तयार कर लेना है क्या कर लेना है सभी प्रस्णों को क्या कर लेना है तयार कर लेना है ठीक ना चलिए अगला हमारे पास आता है topic क्या आता है धान दीजेगा very very most important topic आपके लिए है और बहुत बारी है तो 100% ही पूछा जाता है आप देखिएगा exam में ठीक है ना अपने जिले का खंड काब्य धान दीजेगा आप जिले के आधार पर आपसे खंड काब्य पूछेगा श्रमण कुमार, रश्मी रथी, मुक्ती यग्य, त्याग पती, अशोक के फूल तो इन में से आपसे पूछेगा जो कि आपके लिए बहुत इंपॉटन्ट है आप अपने जिले के अनुसार जो प्रयाग राजवाले हैं वो खंड काब्य पूछता है तो ये आपसे पूछ ल बात करेंगे तो संस्कित पर अधारी जो प्रशन आते हैं आपको संस्कित की गद्यांस लिखने के लिए आते हैं और संस्कित में जो आपके इस लोग हैं इस लोग को आता है पूछने के लिए संस्कित गद्यांस में ध्यान दीजेगा यहां पर अगर हम संस्कित गद्यां की बात करेंगे इसमें आपसे पूछेगा ठीक है ना तो संस्कित भाशायाम महत्वम की बात करेंगे तो संस्कित भाशायाम महत्वम में आपसे पूछेगा जो आपके गद्यांस देगा उससे आपके का पूछेगा इसका आपको ब्याख्या करना है इसका अर्थ लिखना है क चेप्टर आपको तयार कर ले रहें अच्छी तरीके से जहां से आपको प्रश्ण मिल जाएंगे और अच्छी तरीके से इसको भी आप लोग तयार कर लिए ठीक है ना और यह आपके लिए बहुत इंपॉर्डन्ट और बहुत है ठीक है ना सभी लोग अच्छी तरीके से इस बच्चे टापर होते हैं, वो सभी सब्जिक्ट तयार करते हैं, और तभी वो टापर बनते हैं, कोई बच्चा अगर एक सब्जिक्ट में महारत हांसिल कर लिया, तो वो टापर नहीं बन सकता, वो सब्जिक्ट में टापर होता है, लेकिन पूरे आलोल टापर नहीं बन सकता, यही कारण है कि आपको सभी सब्जिक्ट को बराबर समय देना होगा, बराबर पढ़ना होगा, किसी चीज को छोड़ना नहीं है और इसी में ध्यान दीजे का दूसरा प्रसना आपसे पुछेगा संस्कित स्लोक देखे एक चेप्टर आपको इसमें पढ़ना है, मैं आपको बताऊंगा, इसमें आपको एक चेप्टर पढ़ना है, वो चेप्टर कौन सा है, शुभासी रतनानी, कौन सा है, शुभासी रतनानी चेप्टर है, और इससे आपके इस लोग जरूर से जरूर मिल जाएंगे, इस तो पुन मुहावरों की बात करेंगे जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद इमत पूर्ण है और संधिविक्षेत अगर यहाँ पर आप देखी तो संधिविक्षेत और विभक्त और वचन ये सलेवस से आपके काड़ दिया गया है इसलिए यहाँ पर मैं आ अपना उल्लू सीधा करना यहाँ पर अपना उल्लू सीधा करना ठीक इसका मतलब क्या होता है अपनी बात को ही सीधा, अपनी बात को ही मनवाना, ठीक है न? चली अगला देखिए, उल्टी गंगा बहना, क्या? उल्टी गंगा बहना मतलब क्या हो जाएगा? ध्यान दिजिएगा, आप कार के बेपिरीत कार करना या आप का हो जाएगा टकासा जबाब देना है, तुरंत जबाब देना तुरंत क्या करना जबाब देना ये आपके लिए हो जाएगा जो कि बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद इमात पूर्ण है तो इतना आप लोग पढ़ लेजिएगा आगे आपको चर्चा करते हैं देखे यारे नमबर आपसे पूछेगा कि सब्द यूग में एक सब्द के दो अर्थ पूछेगा वाक्यों के लिए एक सब्द आपके पास आएगा वाक्यों को सुध लिखना आपसे पूछेगा तो ये आपके लिए हो जाएगा जो कि बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद इमात पूर्ण है प्रशनबारा की बात करेंगे दिजेगा परिया वरण पर आपको निबंध याद कर लेना है ठीक पहला आपके पास यह हो जाएगा दूसरा दिजेगा दूसरा आपके पास आजाएगा दिजेगा क्या जाएगा बिज्ञान अभिसाप या अभिसाप या यहां पर क्या जाएगा बिज्ञान अभिसाप आशिरवाद ही आपको कर देना है उसके बाद तीसरे नंबर पर आपको आ जाएगा ध्यान दीजेगा मेरे प्यारे बच्चा लोग आपको क्या करना होगा भारती संस्कृति के बारे में लिख देना होगा भारती यह भारती यह संस्कृति के पूछता है बहुत जादा प्रश्वी नहीं फेल कर सकता है ठीक है ना इनको अच्छी तरीके स्तैयार कर लिजेगा चलिए आगे आपको बताते हैं अगला देखे क्या है आपके पास रस छंद अलंगकार क्या है रस छंद अलंगकार यह आपके लिए हो जाएगा जो कि आपके लिए बहुत करूण रस ठीक ना याद कर लेना है और भीर रस याद कर लेना है यहां पर आपको आजाएगा ठीक ना पहला क्या आद करना है आपको करूण रस बहुत ज़्यदा पूशता है ठीक ना करूण रस दूसरा क्या हो जाएगा ध्यान दीजेगा दूसरा आपसे पूछेगा क् क्या पुछता है हास यह रस ठीक यह आप से दो याद कर लिजेगा चंद की बात करेंगे तो रोला याद कर लिजेगा रोला आपको दो हायाद कर लेना है ठीक है ना दो इसको आपको याद कर लेना है पहला यह आपको हो जाएगा दूसरा आपका यह हो जाएगा अलंकार की बात करेंगे पहला अलंकार आपके पास क्या जाएगा उत्प्रेक्छा अलंकार क्या हो जाएगा उत्प्रेक्छा अलंकार ठीक है ना यह आपके पास हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाएगा उपमा अलंकार क्या हो जाएगा उपमा अलंकार ठीक है ना यह आपके लिए हो पूरा का पूरा syllabus मैंने complete करा दिया और जो बच्चे अभी तक रुके हुए ना उनका मैं बहुत-बहुत धन्यबाद देता हूं और ध्यान दीजेगा वो वो ध्यान दीजेगा ये आप लोग अपनी copy में लिख लीजेगा इससे बाहर आपका कुछ नहीं आने वाला है यहां पर आपको exact मैं बता रहा हूं analysis करके कि आपको यहीं से ही प्रशन मिलने वाले हैं ठीक है ना चलिए ध्यान दीजेगा आगे मैं बात करता हूं आगे जो आपके लिए बहुत important topics हैं अभी मैं हिंदी का बताया हिंदी के बाद अगला subject मैं आपको बताता हूं देखिए अगल इंगलिस का बताऊंगा कि इंगलिस में आपके कौन से चप्टर्स हैं जो important हैं और कौन से topics ऐसे हैं जो आपके बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं ठीक है ना अब की बार 95 पार मैं आपको करवा दूँगा यह मेरा वादा है 2024 में अगर जो बच्चे हमारे साथ यहां पर जुड़े हुए है ना वो इन टॉपिक्स को लिख लीजिएगा और देखिएगा कि आपको 100% नमबर ज़रूर मिलेगा कक्षा 12 इंगलीज 24 की बात करेंगे 100 नमबर पक्का कर देंगा और बस इतना आपको पढ़ना है 100% गारंटी है सब धुमा धुमा कर दूँगा ठीक है ना टोटल आपको 12 कुछ सन पूछे जाएंगे कितने टोटल आपके 12 कुछ सन पूछे जाएंगे अब देखिए 12 कुछ सन कौन है वो आपको मैं बताऊंगा और अच्छी तरीके से मैं आपको समझाने बात करेंगे पहले उसकी मैं चर्चा कर लेता हूँ क्योंकि आपको पुरा डिटेल बताना है इसलिए आपको थोड़ा समझाना पड़ेगा और यहां से आपको 15 नमबर मिल जाएगा कितना नमबर 15 नमबर आपको यहां से मिल जाएगा और इसको आप लोग लिख लिज़िएगा ठीक है न तो one long passage आपको unseen passage की बात करेगा four short questions की बात करेगा तीन vocabulary questions आपसे पूछेगा ठीक है न यह भी आपको कर लेना है जो कि आपके लिए बहुत important और बहुतिमत पूरा ठीक है न चलिए और यहां से मैं आपको solve करने का जाम बहुतरीन trick बताऊंगा यहां को solve कैसे करना है ठीक है question number 2 की बात करेंगे, 6B की बात करेंगे, writing की बात करेंगे, ठीक है न तो writing की बात करेंगे, article writing की बात करेंगे, 150 words में आपको लिखना है तो article में जैसे आपका दे दिया game value, मतलब आपके game का महत तो क्या है, यह आपको बताना है, pollution problem in India, आपके भारत में जो pollution की problem है, वह क्या ह विंदेल्बुवैन इस अप बात करेंगे तो फैस्टो आपके तेवहार आपके भारत में कौन कौन से तेवहार मनाया जाते हैं उसकी यहां पर बात कर रहा है इसको आप लोग कर लिजरएगा चलिए आगे आपको बताते हैं तो यह आपके जो टॉपिक्स है ना ये नमबर देने वाले टॉपिक्स हैं ऐसा नहीं इसमें आपको नमबर कटेगा देखे इसको भी solve करने के दम बहतरीन ट्रिक है मैं आपको बता रहा हूं ध्यान दीजेगा मैंने पैसेस का बहुत सारे मौल पर solve करवाया हुए हैं उन पैसेस को आपको देखना है क्योंकि वह जाइएगा जो मौल पर मैंने solve करवाया हुआ है वहां पर आपको मैंने ट्रिक बताय हुई है आर्टिकल राइटिंग मैंने आपको बताया कैसे आपको इसमें देखे इसके भी ट्रिक है आपके पास इसकी ट्रिक क्या है कि आपको सबसे पहले क्या करना है ध्यान दीजेग यहाँ पर अगर आप से कह देगा game value पर लिखिए तो ध्यान दीजेगा कि आपको 10 से 15 sentence आपको बना लेने हैं और उसका translate कर देना है क्या कर देना है उसका translate कर देना है और यहाँ पर क्या हो जाएगा कि ध्यान दीजेगा इसका translate कर देना है और ध्यान दीजेगा translate करने के बाद आपको लिख देना है रगर आपने 15 sentence बना दिया तो आपको यहां पर आपका डेर्ट सववर्ड में complete हो जाएगा और आपको 10 नमबर यहां पर मिल जाएगा ठीक है न यह आपके लिए हो जाएगा जो कि आपके लिए बेहद important और बेहद इम्धापूर्ण है ठीक है न चलिए आगे आपको बताते हैं चलिए ध्यान दीजेगा question 3 की बात करेंगे लेटर writing की बात करेंगे ठीक है न तो बेहद रेटिंग में ध्यान दीजेगा यह भी आपके लिए बेहद important है और बेहद ही म लेटर राइटिंग की बात करेंगे लेटर राइटिंग में ध्यान दीजेगा कि Breakdown of Water Supply ठीक है ना पहला आपका यह हो जाएगा दूसरा आपका यह हो जाएगा तीसरा आपका यह हो जाएगा अब देखिए पहला इसमें भी आपको कि मैं ट्रिक बता रहा हूँ जैसे आपको वाटर राइटिंग की बात करेंगे लेटर राइटिंग में ध्यान दीजेगा पहला लेटर राइटिंग आपका क्या है Breakdown of Water Supply Water Supply का Breakdown क्या हो जाएगा यह आपको बताना है तो ध्यान दीजेगा breakdown of water supply में क्या हो जाएगा 10 number आपको यहां से मिलेगा कितने number 10 number आपको यहां से मिलेंगे और इसका भी आपको सिर्फ और सिर्फ 10 sentence बनाने है 10 sentence बनाने के बाद आपको उसका translate कर देना है translate जब कर देंगे तो आपका यहां पर later writing क्या हो जाएगा complete हो जाएगा ठीक है ना अब देखिए band loudspeaker की बात करेंगे at late night मतलब मध्यरात रिता गया देर रात तक जैसे 10-11-12 बज़ गया तब तक जो loudspeaker बनते हैं उसको band कराने के लिए उसको band कराने के लिए आपको एक letter लिखना है ठीक है ना और यहां पर उसके लिए आपको लिए लिखना है जो के आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद इम्मत पूर्ण है तो breakdown आप water supply और band loudspeakers at late night और crime by teenagers तो हमारे teenagers द्वारा को जो crime हो रहे हैं उसको पर आपको एक letter लिखना है ठीक है ना यह आपके लिए हो जाएगा चलिए ध्यान दीजेगा अगला देखिए आप देखिए तीन में से आपको याद कर लेना है तीनों को अच्छी तरीखे से क्योंकि इससे ही आपके प्रश्न बनने वाले हैं तो इनको आपको यज़ूर याद कर लेना है और लास्ट तक बने रहेंगे न तो मैं आपको बता दूंगा कि कितने टौपिक आपको यहां देखिए एक एक टौपिक मैं आपको बता रहा हूं कोई चीज यहां पर छोड़ने का प्रयास ने क्या जारा अगला देखिए कौन कौन से टापिक्स आप से कौछ जाएंगे उसकी मैं आप चाचा करता हूं इंड्रेक्ट और इंडिरेक्ट मैंने आपको पूरा इंडिरेक्ट बताया हुआ आप लिस्ट में चाकर चेक कर सकते हैं उसको जोड़ना होता है यह आप कि सीनो नेमिस आएंगे शामी और शौनार तर्थी सब्धा आप के पास आएंगे okay नम उसके बाद इंटू नेम आएंगे विपरीत सप्द आप के पास आएंगे पूछा जाएंगो फोकी आंगे बेहाद इंप्रॉटनर और बेहाद हीन अनुक्ती हमाट आएगा जैसे दो sentence दे देगा उसका meaning अलग रहेगा उसका अर्थ अलग रहेगा लेकिन उसका जो उचारण है वो same रहे जिसे यहाँ पर check और check दोनों का उचारण सेम है लेकिन इसकी meaning क्या है अलग है ठीक है ना question number six की बात करेंगे Hindi to English Translation की बात करेंगे किसकी बात करेंगे Hindi to English Translation की बात करेंगे और यह आपको बहुत ही simple topic होता है इसको आप लोग याद कर लेजेगा पर लेजेगा ठीक है ना तो चलिए Hindi to English Translation भी आपको कर लेना है यह भी आपके लिए बेहाद important और बेहाद ही मत पूर है ठीक है ना चली आगे आपको बताते हैं question number 7 की बात करेंगे प्रोज की बात करेंगे यह भी आपके लिए बेहाद important है तो प्रोज में क्या पुछा जाएगा वो मैं आपको यहाँ पर चार दो प्रस्ण करने होंगे चार प्रस्ण आपको दिया रहेगा जिसमें से दो प्रस्ण आपको करना होगा और इसमें आपको आठ नंबर मिलेंगे ठीक है ना तो यह आपको याद कर लेना है उसके बात one long answer type questions की बात करेंगे जिसमें आपको 7 नंबर मिलेगा टोटल का टोटल आपको इसमें 15 नंबर मिलेगा बहुत अच्छा portion है आप देखिए मैंने आपको बहुत सारे questions करवाया हुए तो उनको अच्छी तरीके से पढ़ना है ठीक है ना यह आपके लिए हो जाएगा question number 8 की बात करेंगे, the last lesson, last spring, पहां की बात करेंगे, आप से पास पूझता है ध्यान दीजेगा, अपसे स्टेंजा फ logo मैं आप से पूछे का 3 प्रसने को आपको करना होगा, तो आपको क्या तयार करना है? the last lesson को तयार करना है last spring को तयार करना और deep water को यहाँ आप इतना याज कर लेंगे तो 100% guarantee है कि यहाँ से आपकी chapter से question फस जाएंगे यह मेरा guarantee है यह मेरा वादा है ठीक है ना तो यह आपको कर लेना है ठीक उसके बाद ध्यान देज़ेगा poetry आएगा poetry देखिए यह आपका approach के chapter approach के chapter है approach में आपको कौन को तयार करना है the lost lesson, lost spring और deep water तीन चप्टर आपको याद कर लेने है और यहाँ से आपको जो questions आएंगे वह आपको पढ़ लेना poetry की बात करेंगे stanza में आपका ध्यान देज़ेगा stanza आपसे पूछेगा और यह stanza आपके लिए बेहर्द important है 6 number आपको मिलेगा यहाँ से 3 short answer type questions आपको मिलेगा 6 number और 4 number का आपको इसमें central आडिया पूछा जाएगा और ध्यान देज़ेगा इसमें मैंने 2 चीज़ किया हुआ है पहला देखी चेप्टर आपका क्या है My Mother at 66 Keeping quiet An Elementary पहला आपका यह हो जाएगा दूसरा आपका यह हो जाएगा तो पहला My Mother at 66 आपका यह हो जाएगा दूसरा Keeping Quiet यह आपका हो जाएगा An Elementary School Classroom इन इंडिया यह आपके लिए हो जाएगा तो तिन चैप्टर आपको याद करना है इससे आपका इस टैन्जा भी फंस जाएगा और इससे आपके जो सौर्ट टाइप कोयसंस वाले कोयसंस है ना वो भी आपके हो जाएंगे तु आपको सिरफ और सिरफ इन तीन चैप्टर को आपको पढ़ना है और यह अच्छी तरीख तो ध्यान दीजेगा जैसे मैंने आपको प्रोज ने बताया था ना उसी तरीके से सप्लिमेंटरी को भी पढ़ना है और यहां से भी आपके कोईशन पूछे जाते हैं ठीक तो साट टाइप कोईशन की बात करेंगे ध्यान दीजेगा तो साट टाइप कोईशन आपसे पूछा जाएगा ठीक और एक लॉंग कोईशन आपसे पूछेगा ठीक जैसे आपको बताया मैंने चार कोईशन आपसे पूछेगा साट टाइप जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ कितने करने होंगे ध्यान दीजेगा दो ही करने होते हैं उसके बाद एक long answer type question पूछेगा जिसमें आपको 15 नमबर मिलेंगे इसको भी आपको कर लेना है उसके बाद solve करेंगे ध्यान दीजेगा कौन कौन चप्टर ऐसे हैं जो आपको याद करने हैं जिसके प्रशन और जिसके बाहर आपके नहीं आने वाले हैं इसको जरूर याद कर लिए चलिए आगे आपको बताते हैं ध्यान दीजेगा अब देखे यहां तक तो आप आचुके हैं लेकिन आपको हमारे साथ जुड़े रहना है अभी और अभी आपका physics बाकी है अभी आपका chemistry बाकी है ठीक है ना पूरा मैंने आपको गरंटी दिया है कि 500 नंबर दिलाओंगा तो दिलाओंगा बस आपको हमारे साथ रूके रहना है और जो चीज मैं बता रहा हूं ना उसको आपको याद करते चलना है ठीक है ना तो कक्षा बारा physics की बात करेंगे 2024 ध्यान दीजेगा 2024 में जो बच्चे ह है ना वोन के लिए ये वीडियो बहुत ही important है 100 नंबर यहां पर आपको पक्का हो जाएगा बस इतना प्रशनों को तयार कर लो 100% गरंटी है कि आपको यहां पर इससे बाहर कुछ नहीं मिलने वाला है मात्र 50 टॉपिक मैं आपको यहां पर बताऊंगा मात्र सिर्फ और सिर पढ़ लो और आपको 100% गरंटी है कि आपको तयार हो जाएगा ठीक है ना चलिए पहला टॉपिक आपके पास आता है बैदुत आवेस इवन प्रकार की बात करेंगे यह बराबर वन अपन फॉर पाई अपसाइले नाट की वन क्यूटू अपन आर इस्कायर यह आपका होता बैदुत आवेस कितनी प्रकार के होते हैं और बैदुत आवेस होता क्या है पहली परिभास आपको यहीं हो जाएगी तो इसको आपको पढ़ लेना है उसके बाद आता है कोश त्द्धान क्या हो जाएगा अध्यारोपण का सध्धान यह भी आप Councillor पूचता है और बहुत बार पूछा गया है ठीक है ना उसके बाद आता है आपका वांडे ग्राफ जणित्र क्या आता है यह भी आपको कर देना है जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टन और बहुत इमत पूर्ण है और ये भी आपके बात बहुत पूछा गया ठीक है ना बैदू छेतर रेखाएं की बात करेंगे बैदू छेतर रेखाएं भी आपसे पूछेगा इसको भी आपको कर लेना है जो कि आपके लिए बेहत important है ठीक है ना बैदू छेति की तिवर्ता की बात करेंगे बैदू छेति की तिवर्ता क्या होती है इसको कैसे आपको solve करना है ये भी आपको कर देना है बैदू छेति की तिवर्ता संबंधी ब्यांजक आपको लिखना है ये भी आपको कर देना है जो कि आपके लिए बेहद इंपोर्टन्ट और बेहद ही मतपून है तो इतने टॉपिक आपको करने है और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आपको जो टॉपिक में बता रहा हूँ न उसको सिर्फ और सिर्फ ढूल करके का करना होगा पढ़ना होगा और अच्छी तरीके स्तयार करना होगा आप देखिएगा कि आपके सारे टॉपिक और सारे डाउट भी आपके क्लियर हो जाएंगे ठीक है न विभूम आपी के सिध्धान्त की बात करेंगे विभूम आपी का सिध्धान्त क्या होता है ये आपको कर देना है ठीक है न और य चुम्बकी चेतर की संकल्पना आपको बतानी है कि चुम्बकी चेतर का शंकल्पना क्या होती है ये आपको करना है उसके बाद बायो शेवर्ड का नियम क्या बायो शेवर्ड का नियम यानि क्या होता है mu 0 upon 4 pi i delta l sin theta upon r square ये आपका होता है बायो शेवर्ड का नियम उसका दगला आता है ampere का नियम एवं अनुप्रयोग की बात करेंगे ये भी आपको कर देना है जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्डन और बेहद इमत पुन है चल कुंडली गलवेनों मीठर की बात करेंगे तो चल कुंडली गलवेनों मीठर क्या होता है ये भी आपको अच्छी तरीके से पढ़ना है कि चल कुंडली गलवेनों मीठर क्या होता है उसके बाद चुम्बकी छेतर रेखाओं की बात करेंगे जुमब की छितरेखाएं क्या होती है यह आपको करना है लेंज का नियम ठीक का नियम क्या होता है यह भी आपको कर लेना है जो कि आपके लिए बहुत इंपोर्डन है क्योंकि ऐसे प्रस्ट में आपो पूछा भी गया है ठीक है प्रेरण एवं अन्योन ने प्रेरण आप से पूछेगा यह भी आपको कर देना है जो कि आपके लिए बेहत इंपोर्टेंट है उसके बाद निरक्षी तथा अक्छी इस्तिती में यह आपके लिए हो जाएगा उसके बाद बैदुत बीभा तथा बैदुत बिभवान तर ये भी 100% पूछा याता है ये भी टॉपिक आपको याद कर लेना है बैदुत दुधरू की अच्छी इस्तिती में किसी बिंदु पर बैदुत बिभव का सुतर भी आपसे पूछता है इसको भी आपको लिख लेना है शम बिभव प्रिष्ट क्या होत इसको भी बैदूत ओर्जा उर्शक्ति की बात करेंगे तो बैदुत उर्जा उरशक्ति क्या होती है यह को करना है सिल का बैदुत वाहक बल क्या होता है EMF क्या होता है यह आपको बताना है जो कि आपके लिए बेहद इंपोर्टन और बेहद इमत पूर है अगला देखे वीट इस्टून से तु क्या होता है PYQ बराबर RYS जो कि 100 पर्षिस आप से पूछा जाएगा जो कि आपके लिए बेहद इंपोर्टन और बेहद इमत पूर है मीटर से तु की बात करेंगे मीटर से तु आपसे पूछा जाएगा मीटर से तु क्या होता है बैदुत चुम्बकी छेतर की अनुप्रस्त प्रकृति क्या होती है यह आपको बताना है बैदुत चुम्बकी छेतर की जो अनुप्रस्त प्रकृति होती है वह क्या होती है यह आपको बताना है बैदुत चेतर स्पिक्टरम की बात करेंगे बैदुत चेतर स्पिक्टरम क्या होता है यह आपको बताना है प्रकास का अपवर्तन क्या होता है प्रकास का अपवर्तन एक परावर्तन होता है एक अपवर्तन होता है जब प्रकास एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसे हम प्रकास का अपवर्तन कहते हैं जब प्रकास एक माध्यम से टकरा करके उसी माध्यम में पुनवापस लोड़ जाते हैं उसे प्रकास क परावर्तन कहते हैं ठीक है ना उसके बाद प्रत्यपिंबिका बनना एवं समंजन छमता की बात करेंगे यह भी आप से पूछा जाता है फ्रिंज की चौणाई का बयंजक क्या आपसे पूछेगा हाईगेंस का सिध्धान्त क्या होता है ये भी आपको कर लेतीकरण एवाम सरते की बात करेंगे बयातीकरण एवाम सरते क्या होती है ये आपको करना है सुक्षमदर्सी था दूरदर्सी आपको पढ़ना है ये भी बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है विकीरणों की तर दैर्द प्रकृत के बारें पोस्ता है ये भी आपको कर देना है हर्थ तथा लेड़नाड प्रिक्षन की बात करेंगे इसको भी आपो कर देना है परमाडु का रदर फोड माडल क्या परमाडु का रदर फोड माडल भी आपसे पोस्ता है इसको भी आपो कर देना है नाविकी बिघटन एवं शलयन की बात करेंगे ये भी आपो कर लेना है कूचालक तथा अर्धचालक की बात करेंगे ये आपो कर देना कूचालक क्या होता है जिसमें बिल्कुल हम धारा का प्रभाह न कर सकें उसे हम कूचालक काते हैं और अर्धचालक की बात करेंगे जो आ अर्धचालक कहते हैं ठीक है ना उसके बाद Einstein का प्रकास बैदुत सम्मिकरण क्या होता है Einstein का प्रकास बैदुत सम्मिकरण यह आपको कर देना है Dribrogly सम्मंध क्या है यह आपको पढ़ना है अर्धचालक डायोड क्या होते हैं यह आपको पढ़ना है ठीक है ना अगला टापिक हमारे पास आता है फोटो डायोड और सवर सिल ठीक है ना तो यह टापिक आपको पढ़ना है और यह देखें फिजिस की पूरे टापिक थे मेरे पहरे बचा लोग और जो आपके एक्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टन्ट और बेहदी मत पूरे ठीक है ना इन टापिक्स को अची तरीके से पढ़ लिजिए और पढ़ने के बाद इसको लिख लिजिए क्योंकि यह एक्जाम में एक्जेक्ली आप से पूछे जाते हैं इसलिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूं चलिए आगे आपको बताते हैं अब हम बात करेंगे रसायन विज्ञान की कक्छा बार रसायन विज्ञान अगर आप चाहते हैं कि रसायन विज्ञान में मैं 100 मैं से 100 नमबर पाऊं तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है और अच्छी तरीके से जानते हैं आप लोग की यहाँ पर आपके लिए पूरी पूरी तैयारी कराई जाती है कोई question नहीं छोड़ा जाता है कोई प्रस नहीं छोड़ा जाता है कोई इसा topic है जो छोड़ा नहीं जाता है आपके लिए 100% नमबर यहाँ पर मिलते हैं तो कख्छा बार रसायन विज्ञान की बात करेंगे 100 नमबर यहाँ पर पक्का कर पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है यहाँ पर न ज्यान देजेगा मोलरता मोललता और नारमलता मैंने आपको यह चप्टर पूरा पढ़ा हुआ है आप जाकर देख सकते हैं को कि मैंने यहाँ पर 6 चप्टर तक आप पूरा complete करा दिया है अभी आपको इस मन्त में प पुब्रा समाप्त कर दूंगा ठीक है ना तो यह आप घवडाईएगा नहीं ठीक है ना उसके बाद ध्यांजी जीगा मोल अंस तथा मोल प्रभाज की बात करेंगे यह आपको कर देना है को थनांक में उन्नययन या अनमन की बात करेंगे यह आपको कर लेना है परासरण क्या होता है यह आपको करना है डी डी टी का उपयोग वह परियावरण प्रभाव क्या होता है यह आपको बताना है ठीक है ना इलकोहल निर्मार की विधी की बात करेंगे यह आपको करना है उसके बाद लुईकास परिक्षण क्या होता है यह आपको बताना है ठीक है ना उ इल्डिहाइट की टोन तथा कार्बोक्षलिक अमल एमीन यह आपको करना है उसके बाद यहां दिजगा एमीन के निर्माण की विधी गुण और पहचान आपको करना है ठीक है ना चली आगया आपको बताते हैं अगला देखिए क्या है डाई एजूनियम लवण का निर्माण कैसे होता है यह आपको बताना है कार्वो हाइडेड तथा इसका वरी करन क्या होता है यह आपको बताना है मोनो सेके राइड गलुकोस तथा फ्रक्टोस क्या होते हैं यह आपको बताना है ठीक है ना टॉलेन अभिकरमक क्या टॉलेन अभिकरमक काईक अमल ठीक है इसको लचना और कार के बारे मूज़ेगा यह भी आप कर लेना है ये भी आपको करना है यह अंतर फ्रिंगर प्रिंटींग याफ करना है mouvement लियू को बताना है सेलुल्योज वुस का रियक्षिं की बात करेंगे बह모के सें सेंट्ट अभिकरिया क्या होती ही आपको बताना है, कैसे प्राप्त करेंगे घ्यान जीब क्या होता है, यह सारी चीज़े भी आपसे पूछी जाती है, तो इनको भी अच्छी तरीके साफ को पढ़ना है, अब देखिए आगला जो हमारा आएगा चेप्टर होगा बाइलोजी इसी तरीके से आप सभी लोग डुके रहिएगा जो हमारे बाइलोजी वाले बच्चे है ना उनको भी 100% नमबर आपको यहाँ पर दिलाने का प्रयास किया जाएगा ठीक है ना अगर आप चाहते हैं कि बाइलोजी में भी 100% 100% नमबर पाऊं तो यह आपके लिए सही वीडियो है आप सही वीडियो पर आए हुए है ठीक है ना पूरा वीडियो जरूर देखना है आपको 40-50 टॉपिक यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा टॉप करके आओगे कक्षा 12 बाइ युगमोद कोदभित का विकास ठीक है यह आपसे पूछेगा उसके बाद निस्य चन दोहरा निस्य चन युगमक जनन यह आपसे पूछेगा बहुभरता पराग कन पराग कन स्वपरागन यह आपसे पूछेगा भुण पोस इवं भुण परिवर्तन पूछेगा नर एवं मादा जनन दंदर आप से पूछेगा, सुक्र जनन एवं अंड जनन आप से पूछेगा, जो कि आपके लिए बहुत इंपोर्टन है, ठीक है ना, भुण पोस्त था, भुण पोस्त में अंतर आप से पूछेगा, जो कि आपके लिए बहुत इंपोर्टन है, ये ठीक है न, अगला देखे क्रॉशिंग अपमोर प्रभाविता मंगोली जड़ता लिंग नेधार लिंग सहलंग नगूर मेंडल का नियम यह सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं उसके बाद अनुवांशिक कूट अनुवांशिक कूड यह आपको पढ़ना है डीने का वाटसन इवं क्र प्रणाली क्या होती है यह आपको बताना है तो मेरे प्यारे बच्चा लोग यह आपके लिए इंपोर्टन्ट वीडियो थी बहुत ही मत्मूर वीडियो थी अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप चैनल को लाइक सेयर कमेंट स्काब जरू कर सकते हैं फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में ने टॉपिक के साथ तब तक के लिए मेरे प्यारे बचा लोग जए हिंद जए भारत